नमस्कार, INBCN NEWS के DIN VISHESH कार्यक्रम में मैं दिशा आप सभी का स्वागत करती हूँ। देश में सेना का सर्वोच्च सम्मान परमवीर चक्र अधिकांशतः भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध के दौरान वीरता के लिए दिया गया है। दिलचस्प बात यह है कि जब भी भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध की बात आती है तो 1965, 1971 और 1998 के युद्धों की बात होती है, लेकिन देश का पहला परमवीर चक्र तो पाकिस्तान के खिलाफ लड़े युद्ध के लिए दिया गया था, लेकिन वह इन तीनों युद्धों में किसी के लिए नहीं दिया गया था। मेजर सोमनाथ शर्मा को 1947 में हुए भारत पाक युद्ध में अदम्य साहस का परिचय देने के लिए दिया गया था। वे यह सम्मान पाने वाले पहले सैनिक थे। आज के दिन 1923 में उनका जन्म हुआ था। गीता से प्रभावित व्यक्ति मेजर शर्मा का जन्म पंजाब के कांगड़ा में 31 जनवरी 1923 को हुआ था। उनके पिता अमरनाथ शर्मा खुद एक सेना के अफसर थे। नैनीताल के शेरवुड कॉलेज में स्कूल शिक्षा के बाद मेजर शर्मा ने रॉयल मिलिट्री हार्ट सेंडहर्स्ट में की थी। मेजर शर्मा को उनके दादा के दादा ने भगवत गीता के कृष्ण अर्जुन के प्रेरक प्रसंगों की शिक्षा दी थी, जिससे वे जीवन भर प्रभावित रहते थे। मेजर शर्मा स्नातक की पढ़ाई के बाद ही 19वीं हैदराबाद रेजिमेंट की 8वीं बटालियन में शामिल हो गए थे, जो बाद में भारतीय सेना की कुमाऊं रेजिमेंट की चौथी बटालियन कहलाई थी। उन्होंने ब्रिटिश इंडियन आर्मी की ओर से दूसरे विश्व युद्ध में भाग लिया था और बर्मा में जापानी सेना के खिलाफ मोर्चा संभाला था। 1947 में जब पाकिस्तान ने कबालियों के जरिए कश्मीर पर हमला बोला, तब 27 अक्टूबर 1947 को भारतीय सेना ने अपनी एक टुकड़ी कश्मीर घाटी भेजी। मेजर शर्मा उस समय कुमाऊं बटालियन की डी कंपनी में पदस्थ थे। जब उनकी कंपनी ने उन्हें कश्मीर में तैनात करने का आदेश जारी किया, तब मेजर शर्मा के दाहिने हाथ में प्लास्टर चढ़ा था, जो हॉकी खेलते समय चोट लगने की वजह से चढ़ा था। इन हालात में उन्हें यह सलाह दी गई कि वे इस ऑपरेशन से दूर रहे, लेकिन मेजर शर्मा ने जंग में जाने का फैसला लिया। इस तरह मेजर शर्मा 3 नवंबर को अपनी डी कंपनी के साथ बडगाम पहुंच गए, जहां 3 कंपनियों को उत्तर से आने वाले पाकिस्तानी सैनिकों को श्रीनगर पहुंचने से रोकने की जिम्मेदारी सौंपी गई थी। इस दौरान स्थानीय घरों से भी मेजर शर्मा की कंपनी के जवानों पर फायरिंग हुई, लेकिन मेजर शर्मा की टुकड़ी ने आम लोगों की खातिर जवाबी कार्रवाई नहीं करते हुए बचने का फैसला किया। इस बीच 700 आतंकियों और पाकिस्तानी सैनिकों ने मेजर शर्मा की कंपनी पर हमला कर दिया, जिससे कंपनी तीनों ओर से दुश्मनों से घिर गई। उन पर मोर्टार से भी हमला किया गया, लेकिन इस वक्त भी मेजर शर्मा और उनकी टुकड़ी पीछे नहीं हटी। वहीं मेजर शर्मा भी मुस्तैदी से डटे रहे। एक हाथ में प्लास्टर होने के साथ मेजर शर्मा ने कुछ सैनिकों को भाग-भाग कर हथियार और गोला बारूद देने का काम कर रहे थे। इसके बाद उन्होंने एक हाथ में लाइट मशीन गन भी थाम ली थी।
इस बीच एक मोर्टार के हमले से बड़ा विस्फोट हुआ, जिसमें मेजर शर्मा बुरी तरह से घायल हो गए। शहीद होने से पहले उन्हें अपने संदेश दिया था, दुश्मन हमसे सिर्फ 50 गज की दूरी पर है, हमारी संख्या काफी कम है, हम भयानक हमले की जद में हैं, लेकिन हमने एक इंच जमीन नहीं छोड़ी है। हम अपने आखिरी सैनिक और आखिरी सांस तक लड़ेंगे। भारतीय सिनेमा के शुरुआती दिनों में बहुत मुश्किलें थी। संसाधनों के अभाव के साथ साथ सिनेमा निर्माण एक चुनौतीपूर्ण काम था, लेकिन उस दौर में भी बड़े कलाकारों ने इस चुनौती को स्वीकार किया और भारतीय सिनेमा के विकास की बागडोर खुद संभाली। बीसवीं शताब्दी की शुरुआत का ये वो दौर था जब भारतीय सिनेमा उग रहा था। उस उगने के समय में कुछ लोग थे जो साथ-साथ इसमें सहयोग दे रहे थे। उन्हीं में से एक थे एक्टर के एन सिंह। आज ही के दिन 2000 में उनकी मृत्यु हुई थी। अपने समय के सबसे मशहूर कैरेक्टर आर्टिस्ट और फिल्मों में विलन का किरदार निभाने वाली के एन सिंह का पूरा नाम कृष्ण निरंजन सिंह था। उन्होंने करीब दो दशक तक भारतीय सिनेमा में अपना योगदान दिया और उसे आगे ले जाने में बहुत बड़ा रोल निभाया। ये वो दौर था जब कलाकारों की कमी थी, संसाधनों की कमी थी और फिल्मों से जुड़े लोग पैसे के मोहताज थे। के एन सिंह का जन्म 1 सितंबर 1908 में हुआ था। वो भारतीय सिनेमा के एक दिग्गज कैरेक्टर आर्टिस्ट थे, जिन्होंने कई फिल्मों में विलन का किरदार निभाया था। उनके अभिनय की खूब चर्चा हुआ करती थी। 1936 से लेकर 1980 तक वो भारतीय सिनेमा में एक्टिव रहे। इस बीच उन्होंने 200 से ज्यादा फिल्मों में काम किया। उनके पिता चांदी प्रसाद सिंह भारत के एक महंगे और अच्छे क्रिमिनल लॉयर थे। के एन सिंह एक खिलाड़ी थे जो आर्मी में जाना चाहते थे। उनका जन्म देहरादून में हुआ था। वो 1936 के बर्लिन ओलंपिक के लिए चुने भी गए थे, लेकिन वो शामिल नहीं हो पाए। कोलकाता की यात्रा के दौरान उनकी मुलाकात अपने पारिवारिक दोस्त पृथ्वीराज कपूर से हुई, जिन्होंने उन्हें निर्देशक देवकी बोस से मिलवाया। देवकी ने ही उन्हें पहला काम सुनहरा संसार में डबल रोल के लिए ऑफर किया। सिंह ने 1938 में आई फिल्म बागबान की सफलता के बाद जाने पहचाने एक्टर बन गए। ये फिल्म जुबली हिट साबित हुई। इसमें मुख्य भूमिका में नजर आए थे सिंह। इस फिल्म की सफलता के बाद के एन सिंह इंडस्ट्री में लगातार काम करने की शुरुआत कर दी। उन्हें कई फिल्मों के लिए अप्रोच किया जाने लगा। 1940 से 1950 के दौरान सिंह ने कई आइकॉनिक फिल्मों में काम किया, जिनमें बसे मुख्य है सिकंदर, ज्वार भाटा, हुमायूं, आवारा, चाल, सीआईडी, हावड़ा ब्रिज, चलती का नाम गाड़ी और आम्रपाली जैसी फिल्में शामिल है। वो अधिकतर फिल्मों में विलेन के किरदार में नजर आए।
BCN news के DIN VISHESH कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। ऐसे अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।
स्टूडियो।